सुप्रिया श्रीनेत और सुधांशु त्रिवेदी जी दोनों हमारे साथ जुड़ गए हैं इस चर्चा में। सुधांशु त्रिवेदी जी सांसद और राष्ट्रीय प्रवक्ता बीजेपी के और प्रवक्ता कांग्रेस पार्टी की सुप्रिया श्रीनेत। सुप्रिया जी, आपके साथ शुरुआत करना चाहती हूँ। रबर स्टैंप अध्यक्ष के आरोप में कितना दम है, क्योंकि अभी तो यही क्लियर नहीं है कि राहुल गांधी नामांकन दाखिल करेंगे या नहीं करेंगे। दबाव खूब पार्टी की तरफ से बनाया जा रहा है, कई राज्य भी प्रस्ताव पास कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ लड़ेगा अब की बार परिवार या नहीं लड़ेगा, चलाएगा परिवार ही पार्टी को, ऐसी स्थिति बनती दिख रही है।
देखिए, शब्दों का खेल ही शो का नाम है, तो मुझे उससे कोई आपत्ति नहीं। आप शब्दों के साथ खेल रही हैं, अच्छी बात है। लच्छेदार हेडलाइंस होनी चाहिए मीडिया में, लेकिन मैं पूरी ईमानदारी और पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ कुछ बातें कहना चाहती हूं। आपने अपना शो जब शुरू किया और आपने अपनी रिपोर्ट के अंत से किया रबर स्टैंप, आप मुझे एक बात बताइए, कांग्रेस के अलावा कोई भी राष्ट्रीय पॉलिटिकल दल या प्रोविंशियल पॉलिटिकल दल ऐसा है जो कि चुनाव करके अपने अध्यक्ष को चुनता है? यहां पे भारतीय जनता पार्टी बैठी है, आप रीजनल पार्टीज की बात कर लीजिए, कोई नहीं करता है। और रबर स्टैंप की बात तो भाजपा के उन लोगों को इसलिए नहीं करनी चाहिए क्योंकि बेचारे नड्डा जी अभी अध्यक्ष हैं या मामला अमित शाह जी चलाते हैं, वो अलग बात है। मैं आपसे एक चीज कहती हूं, कांग्रेस के अध्यक्ष का चुनाव की प्रक्रिया हमारे संगठन की नींव की डाली हुई है और यहां पर सिर्फ सोनिया जी अध्यक्ष नहीं रही हैं।
हम्म।
कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष में गोपाल कृष्ण गोखले जी, मदन मोहन मालवीय जी, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, सुभाष चंद्र बोस, मौलाना अबुल कलाम आजाद, इंदिरा गांधी, कामराज जी, तमामों जगजीवन राम जी, पुरुषोत्तम दास टंडन जी, तमामों वो ल्यूमिनीज भारतीय इतिहास की हमारी अध्यक्ष रही हैं। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो इलेक्शन की बात करता है, इलेक्शन की डेट है, नामांकन की आपने तिथि बताई है, 24 से 30 तक होगा। मुझे ऐसा लगता है कि ये ये मुद्दा विहीन बात है। कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता अगर राहुल जी को अपना नेता मानते हैं और अगर उनकी आकांक्षा है कि राहुल जी चुनाव लड़े या राहुल जी अध्यक्ष बने, तो मुझे नहीं लगता इसमें किसी को कोई आपत्ति होनी चाहिए।
हम्म।
लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये वही प्रक्रिया है कि आप नामांकन भरते हैं, स्क्रूटनाइज होता है, आप चुनाव लड़ते हैं जैसे लोकसभा का, आपका रिजल्ट आता है।
हाँ। हाँ।
तो हम प्रक्रिया के पहले ही सवाल उठाएं, मुझे लगता है ये थोड़ा सा अनफेयर है। और अंतिम बात एक और कहती हूं अंजना जी, ये कहनी जरूरी है, कांग्रेस के चुनाव में हर ऐरा गैरा आके अपने मत नहीं डाल सकता है। आपको 10 डेलीगेट्स चाहिए तब आप नामांकन भर सकते हैं, उसमें से कोई भी चाहे, सुधांशु जी आना चाहे आए, भरे नामांकन। लेकिन जो चुनाव करते हैं लोग वो पीसीसी के डेलीगेट्स होते हैं, उनको बूथ स्तर से चुना जाता है, बूथ ब्लॉक को चुनता है, ब्लॉक पीसीसी को चुनता है।
ठीक है, ठीक है
मैं चुनकर पीसीसी डेलीगेट बनी हूँ, सिर्फ़ ऊपर से नहीं आ गई हूँ मुझे पीसीसी डेलीगेट। चार लोगों ने कमरे में बैठ के नहीं डिसाइड किया कि मैं पीसीसी डेलीगेट बनूँगी, एक चुनाव प्रक्रिया हुई उससे बनी हूँ पीसीसी डेलीगेट। लेकिन मुझे लगता है कि प्रक्रिया के पहले ही उस पर सवाल उठा देना और उस पार्टी पर जो एकमात्र पार्टी चुनाव कराती है, थोड़ा सा अनफेयर है, पर कोई बात नहीं, ये मुद्दा आपने उठाया, इस मुद्दे का हम जवाब देंगे।
ठीक है, सुधांशु जी जवाब दीजिए। और बीजेपी क्यों बार बार, मतलब इतने आप लोग आश्वस्त क्यों हैं कि राहुल गांधी ही अध्यक्ष बनेंगे? मतलब ये कहना कि चुनाव तो बहाना है, राहुल गांधी को ही अध्यक्ष बनाना है, जितने प्रवक्ता आ रहे हैं बीजेपी की तरफ से यही समझा रहे हैं देश को, क्यों?
देखिए, वैसे तो ये कांग्रेस पार्टी का अंदरूनी मामला है कि वो किसको अपना अध्यक्ष बनाए किसको न बनाए, परंतु एक राजनीति के अध्येता छात्र के रूप में यदि मैं देखता हूँ तो साढ़े तीन साल के बाद राहुल गांधी जी ने तो 2019 के लोकसभा के बाद अपना दायित्व छोड़ दिया था। साढ़े तीन साल के बाद माता पुत्र भ्राता बहन के बीच में से घूमता हुआ चलिए अब कम से कम चुनाव के मुकाम तक तो जाके मामला पहुँचा। अब वो किसको बनाएँगे, या अगर आप कांग्रेस का विचार देख लें तो जब से 21वीं सदी के सूरज की पहली किरण इस देश की धरती ने देखी, या जिसे हम मिलेनियम जनरेशन कहते हैं, तब से सोनिया जी या राहुल गांधी जी अध्यक्ष हैं। यद्यपि हमारे यहाँ तो आठ दस अध्यक्ष बदल चुके, देश के भिन्न भिन्न अंचलों से भिन्न भिन्न वर्गों से अध्यक्ष रहे, उनका निरंतर एक ही रहा है। तो कांग्रेस में जैसा अभी सुप्रिया श्रीनेत जी ने बहुत पुराने पुराने नेताओं की बात बताई, बिल्कुल मैं भी कहना चाहता हूँ, मगर उससे एक बात याद आई, हम 2022 में हैं, 1919 में मोतीलाल नेहरू जी अध्यक्ष बने थे। कांग्रेस का वह अधिवेशन जिसमें स्वतंत्रता का प्रस्ताव पारित हुआ, यानी 1929 लाहौर कांग्रेस अधिवेशन जिसमें पूर्ण स्वराज्य का प्रस्ताव पारित हुआ, उसमें मोतीलाल नेहरू जी से अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू जी ने ली थी। अब मेरे ख्याल से आप देश की कोई पार्टी नहीं बता सकती जिसमें सत्ता प्रकारांतर से एक ही के हाथ में रहनी चाहिए, अध्यक्ष कोई भी बन सकता है। सुभाष चंद्र बोस जैसा व्यक्ति बना था तो आखिर में उनको स्टेप डाउन करना पड़ा था, जबकि महात्मा गांधी ने कहा था पट्टाभी रमैया के हार मेरे व्यक्तिगत हार, चलिए कोई बात नहीं। फिर जब प्रधानमंत्री अंतरिम सरकार के प्रधानमंत्री बनने की छियालीस से बात आई तो पटेल के आगे, नेहरू जी के आगे पटेल को विड्रॉ करना पड़ा था। स्वतंत्रता के बाद सुप्रिया जी को याद हो, पहला चुनाव जिसमें पुरुषोत्तम दास टंडन चुनाव जीत गए थे, नेहरू जी के कैंडिडेट कृपलानी जी थे, मगर आखिर में पुरुषोत्तम दास टंडन को हटना पड़ा, क्योंकि नेहरू जी चाहते थे कि उनके ऊपर अंकुश लगाने वाला कोई ना हो। बाद में भले ही कृपलानी जी भी सत्तावन में छोड़ के चले गए। अभी सुप्रिया जी ने बड़ा अच्छा नाम लिया, कामराज। अरे कामराज ने पार्टी कहाँ छोड़ी थी? कामराज प्लान क्यों बना था? इंदिरा जी से टकराव नहीं होना चाहिए था, कामराज प्लान बना किनारे किया गया था। फिर उसके बाद चाहे निजलिंगप्पा हो, फिर चाहे देवराज अर्स, जगजीवन राम, उनको भी हटना पड़ा। और अंत में लेटेस्ट आ जाइए, अभी 25 साल पुरानी बात है, सीताराम केसरी कांग्रेस के अध्यक्ष थे, और जब sonia gandhi जी बनी तो वो सबको घटनाक्रम यह है कि कांग्रेस के कार्यालय में बाकायदा एक हुजूम गया और उसने सीताराम केसरी के नाम की पट्टिका उखाड़ कर किराने की और एक प्रकार से फिजिकली जाकर उस पर अध्यक्ष के कार्यालय के ऊपर कब्जा हुआ, तब जाके सोनिया जी बनी थी। तो इसलिए इनका जो इतिहास है, जिसको आप कहते हैं कि अध्यक्ष के रूप में निर्वाचन का अधिकार, तो सिर्फ एक ही लाइन कहना चाहता हूं।
अब 22 में आ जाइए सर।
हाँ हाँ, बाईस में हम एकमात्र राजनीतिक दल हैं जिसको इकहत्तर वर्ष हो गए जनसंघ के जमाने से बने हुए, हमारा आज तक वर्टिकल डिवीजन नहीं हुआ और ये एक सौ सैंतीस साल पुरानी पार्टी है। अठारह सौ पचासी से आज तक कोई बीस साल बता दे जिसमें कांग्रेस का डिवीजन ना हुआ हो। ये अंतर है, चूंकि हम विचारधारा प्रेरित कैडर आधारित पार्टी हैं, ये विचारधारा विहीन नेता आधारित पार्टी है, तो हमारे इनके कॉन्फ़िगरेशन में फर्दर अंतर है। सत्ता गांधी परिवार के हाथ में रहेगी, मोहरा कोई भी रह ले।
ठीक है, ठीक है, लेकिन एक जवाब मुझे नहीं मिला। राहुल गांधी खुद ही कह रहे हैं, आप लोग बार बार कह रहे हैं राहुल गांधी बनेंगे, और राहुल गांधी अभी तक तैयार ही नहीं हो रहे हैं अध्यक्ष पद के लिए, वो नामांकन ही दाखिल नहीं कर रहे हैं, फिर कैसे आप गांधी परिवार का ही रहेगा वर्चस्व, वही रहेंगे?
हाँ, इस पे भी मैं जवाब दे देता हूं।
ये इसका जवाब नहीं दिया आपने।
आपने अच्छा, हाँ मैं बता रहा हूं। देखिए, आज जो ये बात आ रही है सूत्रों के हवाले से कि गांधी परिवार का कोई आधिकारिक प्रत्याशी नहीं होगा, ये इनका अंदरूनी मामला है, कोई प्रत्याशी बने न बने, जैसा सुप्रिया जी ने कहा कोई भी दावा कर सकता है, परंतु यह नैतिकता का कारण नहीं है, विवशता का कारण है, क्योंकि सोनिया जी अपनी आयु और स्वास्थ्य के कारण दोबारा अध्यक्ष के रूप में नहीं आना चाहेंगी। एक तरफ बेटा है जो आजमाए हुए नकारे हुए हैं और अनिच्छुक हैं, अब वो लेने को तैयार नहीं है। दूसरी तरफ बेटी है, अब उसको देना नहीं है क्योंकि दामाद जी का बहुत बड़ा बैगेज है। तो इस समय जो गांधी परिवार के तीन सदस्य हैं उनके बीच में समस्या है, एक लेना नहीं चाहता, दूसरे को देना नहीं है, एक की आयु और स्वास्थ्य अनुकूल नहीं है, तो इस कारण से विवशता के कारण इस प्रकार की बातें आ रही हैं, नैतिकता के कारण नहीं आ रही।
ठीक।